हेलो स्टूडेंट्स, आज हम Economics के पहले चैप्टर class 12 के बारे में पढ़ेंगे। जो Economics के इंट्रोडक्शन के बारे में मैं आपको बताऊंगा, जो आप आसानी से इन चैप्टर के छोटी छोटी चीज़ों को ध्यान से देखकर एक एक नंबर वाले क्वेश्चंस और लॉन्ग क्वेश्चन को बना सकते हैं। ये देखते हैं Economics जो हमारा चैप्टर नंबर 1 है class 12 का इंट्रोडक्शन है। केवल आज मैं आपको इंट्रोडक्शन समझा रहा हूँ, जो छोटे छोटे पॉइंट्स होते हैं उनके बारे में समझा रहा हूँ। जैसे पहला क्वेश्चन उठता है कि Economics क्या है, Economics से आप क्या समझते हैं, Economics से क्या तात्पर्य है। तो Economics यानी अर्थशास्त्र, अर्थशास्त्र ये इसकी डेफिनेशन है। अर्थशास्त्र वह सामाजिक विज्ञान है जिसके अंतर्गत सामाजिक, वास्तविक व सामान्य मनुष्य की आवश्यकताओं की संतुष्टि के लिए किए जाने वाले प्रयत्नों का अध्ययन किया जाता है। ये इसकी डेफिनेशन है। आपको ये एक नंबर में, दो नंबर में इस तरीके से ये क्वेश्चन आ जाता है और लॉन्ग क्वेश्चन में भी कई क्वेश्चन जोड़कर लॉन्ग क्वेश्चन बनते हैं, उसके बारे में भी मैं आपको बताऊंगा। दूसरा है हमारे पास आर्थिक क्रियाएं। ये मैंने कुछ पॉइंट्स नोट किए हैं जो आप इसे पढ़ेंगे और इसे समझने की कोशिश करेंगे। तो आर्थिक क्रियाएं क्या होती हैं? देखिए, जो काम हम पैसों के लिए, धन के लिए, धन कमाने के लिए करते हैं उन्हें आर्थिक क्रियाएं कहते हैं। वे सभी क्रियाएं जो धन प्राप्त करने के लिए की जाती हैं, वे सभी क्रियाएं जो धन प्राप्त करने के लिए की जाती हैं वह आर्थिक क्रियाएं कहलाती हैं। ऐसे आप देखते हैं आर्थिक समस्याएं। जब आर्थिक क्रियाएं होंगी तो आर्थिक समस्याएं भी होंगी। आर्थिक समस्याएं क्या होती हैं? आर्थिक समस्याएं उत्पन्न होती हैं। ये एक इंपॉर्टेंट से पार्ट है Economics का कि आर्थिक समस्या आखिर हुई कहां से। तो असीमित आवश्यकताओं, हमारी जो आवश्यकताएं हैं वो असीमित हैं। आवश्यकताएं सीमित नहीं होती हैं, आवश्यकताएं असीमित होती हैं। असीमित आवश्यकताओं, सीमित साधनों एवं उनके वैकल्पिक प्रयोग के कारण उत्पन्न चुनाव की समस्या ही आर्थिक समस्या है। यानी जो चुनाव की समस्या पैदा होती है वही आर्थिक समस्या। आर्थिक समस्या क्या है? जो हम अपनी आवश्यकताओं को, साधनों को एवं उनके वैकल्पिक प्रयोग, कैसे कैसे उनके वैकल्पिक प्रयोग किए जाएं, उनका जो चुनाव की जो समस्या पैदा होती है उसको हम आर्थिक समस्या के नाम से जानते हैं। विनिमय, विनिमय का मतलब है आपसी लेन देन।
वैधानिक और पारस्परिक, वैधानिक, पारस्परिक और ऐच्छिक, अपनी इच्छा के द्वारा विनिमय होना चाहिए, अपने वैधानिक यानी कि कानून नियम के अनुसार होना चाहिए, और पारस्परिक यानी आपस में होना चाहिए। विनिमय के देखेंगे, विनिमय दो पक्षों के मध्य होने वाले ऐच्छिक, वैधानिक एवं पारस्परिक धन के हस्तांतरण को विनिमय कहते हैं। अब आता है उपभोक्ता। उपभोक्ता क्या है? जब एक व्यक्ति अपनी आवश्यकता के लिए, जब एक व्यक्ति अपनी आवश्यकता के लिए किसी वस्तु को खरीदता है, जब किसी वस्तु को खरीदता है तो उसे हम उपभोक्ता कहते हैं। जैसे हम उपभोक्ता हैं, मार्केट से जब हम अपनी आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए किसी वस्तु को खरीदते हैं तो हम उपभोक्ता हैं। पॉइंट नंबर 6, विक्रेता। विक्रेता जो व्यक्ति स्वयं के लाभ के लिए कोई वस्तु दूसरों को बेचता है उसे विक्रेता कहते हैं। कोई अपनी वस्तु जब बेचता है तो उसे विक्रेता कहते हैं और जो खरीदता है उसे क्रेता कहते हैं। उत्पादक वह व्यक्ति जो अपने लाभ के लिए वस्तुओं का उत्पादन करता है उसे उत्पादक कहते हैं। हमने कोई वस्तु का उत्पादन करना है तो उत्पादन करने में क्या होता है, हम अपने लाभ के लिए उत्पादन करते हैं। सेवाधारी वह व्यक्ति जो नौकरी करता है या दूसरों के लिए कार्य करता है उसे सेवाधारी करते हैं। अवसर लागत बहुत इंपॉर्टेंट है। अवसर लागत एक वस्तु की कुछ अधिक मात्रा, एक वस्तु की कुछ अधिक मात्रा प्राप्त करने के बदले दूसरी वस्तु की कुछ मात्रा को छोड़ना पड़ता है, इसे ही वस्तु की एक अतिरिक्त इकाई को प्राप्त करने की अवसर लागत कहते हैं। इसके कुछ पॉइंट्स मैं बता दे रहा हूँ। भारत में मिश्रित अर्थव्यवस्था पाई जाती है। नंबर 1, अर्थव्यवस्था सकारात्मक व आदर्शक दोनों प्रकार का विज्ञान है। An inquiry into the cause of wealth of nation, Lionel Robbins ने इसको लिखा था। अर्थशास्त्र सकारात्मक विज्ञान है, ये भी रॉबिन्स के द्वारा बताया गया है। और अर्थशास्त्र की जो प्रकृति है वो विज्ञान और कला दोनों है। इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें। जिन लोगों ने चैनल्स को सब्सक्राइब नहीं किया है वो चैनल्स को सब्सक्राइब करें और अधिक से अधिक लोगों तक पहुंचाएं शेयर करके। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक दें, जिससे कि अच्छी से अच्छी वीडियो आप तक पहुंच सके। अब सिलेबस वाइज वीडियो आप तक पहुंचेगी। जय हिंद, जय भारत।